Brother, first of all I would like to say you thanks for subscribing my channel and giving the sufficient time to my videos. आज का जो हमारा टॉपिक है ब्रदर, वो उसको मैं थ्री पार्ट्स में कवर करूंगा, क्योंकि ये सारे इंटरकनेक्टेड हैं। ए से लेके जेड के बीच की इंफॉर्मेशन, जितनी इंफॉर्मेशन है इसके अंदर आपको सारी मिल जाएगी। जो आज का हमारा टॉपिक है वो बैंक ऑक्शन प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, NPA से रिलेटेड है। बैंक का जो प्रोसेस रहता है NPA होने के बाद में, पहले तो NPA बैंक कब करता है, उसके बाद में बैंक का क्या प्रोसेस रहता है, आपके क्या राइट्स रहते हैं, NPA होने के बाद में बैंक प्रॉपर्टी का physical possession कैसे और कब लेता है, उसके बाद में वो प्रॉपर्टी जब ऑक्शन में जाती है, नीलामी में जाती है, तो किन लोगों को उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए या कैसे करना चाहिए, कौन-कौन से पॉइंट्स के ऊपर हमें बिल्कुल वॉच रखनी चाहिए, उसको स्क्रूटनाइज करना चाहिए, उसके बारे में बैंकर के साथ में एक हेल्दी डिस्कशन करना चाहिए, प्रॉपर्टी के ऊपर जाके पर्सनली विजिट करनी चाहिए, उसके बारे में सारी ये वीडियो, ये तीन वीडियोस आएंगी, ये सारी की सारी इस टॉपिक को कवर करेंगी स्टार्ट टू एंड। जिसके बाद में ना आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत है, ना आपको किसी एडवोकेट से प्रोफेशनल कोई आप सर्विसेज हायर कर सकते हो, लेकिन नॉलेज से एक आपको कुछ भी पूछने की कहीं पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे लोग हैं ऐसे जिनके अकाउंट NPA होते हैं, उनको पता नहीं होता कि आगे बैंक कैसे प्रोसेस करेगा, क्या स्टेप लेगा, क्या लीगल स्टेप लेगा, क्या बैंक के कैसे नोटिस आएंगे, आपको कौन-कौन से सेक्शन के अंदर नोटिस आएंगे। ये सारी चीज़ों को मैं सारे पॉइंट्स को कवर करूंगा इसमें। आपके लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो है ब्रदर, बहुत मेहनत से एक वीडियो तैयार होती है, आप उसको सब्सक्राइब कीजिए। आप सब्सक्राइब करोगे तो हमारे, हमें एक मॉरल सपोर्ट मिलेगा, एक प्रोफेशनल सपोर्ट मिलेगा, और आपको भी एक इन्फॉर्मेशन, जो करेक्ट इन्फॉर्मेशन है वो आप तक पास ऑन होगी। आप भी इसको आगे जिस जिसको ज़रूरत है आप उसको ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि जब ये, ये जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं ब्रदर, ये कोई हज़ारों की प्रॉपर्टीज़ नहीं होती, ये लैक्स और सीआर्स में ये प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो किसी भी इंसान का अगर कुछ पैसा या वक्त बचता है इससे, तो वो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। एक करेक्ट इन्फॉर्मेशन का आपके पास होना इंतहाई ज़रूरी है। बेशक वो जो नॉलेज है आपको आज काम ना दे, वो कल देगी, परसों देगी, लेकिन किसी भी दिन आपको आपके बहुत सारे मॉनेटरी लॉस होने से आपको बचा सकती है। हम कभी भी जब एजुकेशन लेते हैं, स्टडीज़ करते हैं, तो उसी टाइम हमें उसका फ्रूट नहीं मिलता है, लेकिन लॉन्ग रन में उसका फ्रूट मिलता है। तो ऐसे ही ये इन्फॉर्मेशंस हैं जो आपको आज शायद आपको, आपको नॉलेज को आपकी अपडेट करेगी, उसमें कुछ एक्सपेंशन करेगी, लेकिन आपको फ़ायदा अगर आज नहीं दे सकती तो कल आपको फ़ायदा पक्का देगी। तो let us come on the point. जो आज हमारा टॉपिक है, मैं स्टार्ट करूंगा इसको कि BANK NPA कब करता है, उसके बाद में बैंक क्या प्रोसेस लेता है।
ब्रदर, आप कोई भी लोन लेते हो, वो बेशक पर्सनल लोन हो, बिजनेस लोन हो, ओडी या सीसी लिमिट हो, या होम लोन हो या लैप हो, आप एक बात को अच्छे तरीके से समझिए कि आप एक इंस्टॉलमेंट को जब तीन महीने लगातार ब्रेक करते हैं, उसके बाद में ये आपका केस NPA में चला जाता है। NPA का मतलब है non performing assets, मतलब अब ये एसेट है, इसके ऊपर कोई वर्किंग नहीं हो रही है, इस लोन के ऊपर आप बैंक को पैसा दे नहीं पा रहे हो, बैंक आपसे पैसा ले नहीं पा रहा है, तो ये जो एसेट्स है ये नॉन वर्किंग में चलेगी, यानी कि इसकी परफॉर्मेंस ज़ीरो हो गई है, तो नॉन परफॉर्मेंस एसेट्स हो जाती है वो। अब आपने कोई भी लोन लिया, ये ज़रूरी नहीं है कि आप ई एम आईज दे रहे हो या आप इंटरेस्ट इंटरेस्ट पे कर रहे हो। अगर आपने सीसी लिमिट भी ली हुई है, अगर आप उसका इंटरेस्ट भी तीन महीने नहीं देते हो तो वो भी आपका अकाउंट NPA हो सकता है। अगर आपकी ई एम आईज बनी हुई है इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, वो भी आपकी तीन महीने लगातार ब्रेक होती हैं तो उसके बाद में भी वो अकाउंट NPA चला जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप। यहाँ तक तो मेरे ख्याल में ज़्यादातर लोगों को मालूम होगा। अब बैंक का आगे का प्रोसेस क्या रहता है, बैंक आपको कैसे आपको उसमें अपने जो उसकी लीगल लीगैलिटीज़ हैं उसके अंदर कैसे आपको खींचता है, उसके ऊपर आते हैं। मतलब सपोज करो एक्स बंदे का अकाउंट, मैं आपको फॉर एग्जांपल करके इसलिए समझा रहा हूं कि आपको समझने में ज़्यादा दिक्कत ना हो और आसानी से आपको जो एक टेक्निकल जो कुछ पॉइंट्स है वो आपको आसानी से समझ आ जाए। मतलब सपोज करो कोई किसी का अकाउंट है, लोन अकाउंट चल रहा है किसी भी बैंक के साथ में, आपकी तीन इंस्टॉलमेंट, आपने दस साल के लिए लोन लिया या तीन साल के लिए लोन लिया या बीस साल के लिए लोन लिया, कोई भी लोन लिया आपने, P L, B L, home loan, LAP, O D, C C, कोई भी किसी भी तरीके का आप लोन लेते हो, अगर वो थ्री इंस्टॉलमेंट्स ब्रेक करते हो तो आप NPA हो गए। अब बैंक आगे क्या करेगा आपके साथ में? ब्रदर, आप बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं, यार मेरा अकाउंट NPA हो गया, अब पता नहीं बैंक क्या करेगा, मेरी प्रॉपर्टी के ऊपर बैंक कब्जा कर लेगा या मेरी प्रॉपर्टी कोर्ट ऑर्डर दे देगा, कल को मेरे को प्रॉपर्टी छोड़नी पड़ेगी। ये इतना इजी स्टेप बैंक के लिए नहीं है। दूसरी मैं चीज़ आपको समझाता हूँ जो आपको बहुत छोटी-छोटी भी कई बातें हैं, लेकिन वो इतनी टेक्निकल है कि आपकी वो आपको उस चीज़ के बारे में पता ही नहीं होता। आप जब तक आप एक बात को समझिए, आप जब तक फाइट नहीं कर सकते हो, जब until and unless you are not having the proper knowledge of all the section sections, आपके जितने सेक्शंस हैं आपको उसके ऊपर अगर आपको उस सेक्शंस के अकॉर्डिंगली नॉलेज नहीं है तो आप बैंक से फाइट नहीं कर पाओगे, आप drt में, आप हाई कोर्ट में कोई भी आप फाइट नहीं कर पाओगे। तो आते हैं अब कि भाई बैंक आगे कैसे प्रोसीड करेगा। ब्रदर, अगर तीन इंस्टॉलमेंट टूटती हैं तो बैंक के पास में एक राइट रहता है आपको legal notice भेजने का। अब आप ये चीज़ समझिए कि लोगों को इस बारे में भी ज़्यादा मालूमात नहीं रहती है कि भाई legal notice का मतलब क्या होता है।
पहले तो अगर आपकी सपोज करो दो इंस्टॉलमेंट टूटी है, आपके पास में कोई भी बैंक का रिकवरी एजेंट आपके पास में नहीं आ सकता है। असूल के हिसाब से according to the norms he can not approach to you. वो आपको टेलीफोनिकली आपके साथ डिस्कस कर सकता है। आप अगर कंफर्ट जोन में हैं उसके साथ में तो आप पर्सनली मिलके या उसको अपने घर बुला के उसके साथ डिस्कस कर सकते हैं। आपको वो थ्रेट नहीं कर सकता। आप ये समझिए कि कई बार कुछ कंपनीज का बहुत बेकार रिकॉर्ड रहा है, कुछ एन बी एफ सीज़ का, मैं नाम तो नहीं लूँगा अभी यहाँ पे, लेकिन कुछ एन बी एफ सीज़ का बहुत बैड रिकॉर्ड रहा है कि उन्होंने अपने रिकवरी एजेंट्स के बूते के ऊपर थ्रेटनिंग की, क्लाइंट से पैसा उगलवाने के लिए कुछ ना कुछ आड़ी टेढ़ी उल्टा सीधा उनको गंदा बोला गया, तो इस तरीके से कोई मिसबिहेव हुआ फैमिली में जाके, इस तरीके से वो असूल के हिसाब से और लीगली वो नहीं कर सकते हैं। आप एक चीज़ को दिमाग में निकाल दीजिए। लोग कई बार बहुत शराफत में या बहुत मतलब उनको पता ही नहीं होता कि कानून क्या है, वो डरते हैं, उनको ब्राइब देने की कोशिश करते हैं। जो आपके पास में रिकवरी एजेंट आते हैं उनका तो ये सिस्टम ही रहता है कि आप उनको थोड़ा बहुत कुछ खुश करोगे तो वो शायद आपको थोड़ा सा डिले कर देंगे आपके केस को, वो भी आपके लिए नुकसानदायक है। मैं आपको एक बात बता दूं, पहला पॉइंट तो आप ये चीज़ समझ लीजिए कि तीन महीने तक लगातार किस्तें टूटने तक आपको बैंक कभी भी legal notice नहीं भेज सकता है। दूसरी बात, आपको पहले अगर दो किस्तें टूटने के बाद में भी अगर आपको कोई नोटिस सर्व होता है तो वो बैंक का अपना नोटिस आपको बैंक के लेटर हेड के ऊपर या बैंक का एडवोकेट, वो एडवोकेट का नोटिस आपको आता है, वो legal notice नहीं आता है कोर्ट की तरफ से। There is a lot of difference. वकील का नोटिस आना और legal notice आना, इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। जुडिशरी से नोटिस आना और एक इंडिविजुअल एडवोकेट का नोटिस आना, आप खुद समझिए इसमें बहुत बड़ा फर्क होता है। वो आपको एज ए वार्निंग या आपको एज ए एक बार आपकी रिमेम्बरेंस को ताज़ा करने के लिए या आपको थोड़ा सा कॉशियस सावधान करने के लिए वो आपको नोटिस इशू होता है बैंक की तरफ से कि भाई तेरी तीसरी किस्त टूटने वाली है, अब तू अलर्ट हो जा, अपनी इंस्टॉलमेंट जमा करवा दे, नहीं तो तेरा केस NPA हो जाएगा। आप उससे घबरा जाते हो। घबराने की बजाय पहली बात तो ये बात आप अपने दिमाग में रखिए कि आपके घबराने से क्या होता है, आपकी फैमिली डिस्टर्ब होती है।
जब घर का हेड घबराएगा, घर का हेड थोड़ा सा मतलब हजल पजल हो जाएगा, तो आपका उसका बहुत इमीडिएट इफेक्ट पड़ता है आपकी फैमिली के ऊपर, जो कि आपके भरोसे में छाती चौड़ी करके बैठे हुए हैं। अगर आप ही उनके सामने डामाडोल हो गए तो वो तो बिल्कुल टूट जाएंगे। तो पहली बात तो इस चीज़ को बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए। आज से 20 साल पहले का सिनेरियो अलग था, आज का सिनेरियो अलग है। आपके पास में अपने राइट्स के लिए अवेयरनेस लेने के लिए बहुत सारी इंफॉर्मेशन के सोर्सेज हैं, यूट्यूब सोर्सेज हैं और बहुत सारे ब्लॉग्स हैं, एडवोकेट्स के हैं, सीएज के हैं, कोई जजेस के अपने ब्लॉग्स बने हुए हैं, तो आप उसको, आप उनसे करेक्ट इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है ब्रदर। आपके पास में अगर आपने अनसिक्योर्ड लोन्स लिए हुए हैं और आपका जो है नॉन, जो केस है आपका वो NPA हो जाता है, आपकी इंस्टॉलमेंट्स टूटती है, तो बैंक की तरफ से 138 के अगेंस्ट सेक्शन 138 के लिए के अंडर आपको एक नोटिस सर्व किया जाएगा। उसके अगेंस्ट में 138 सेक्शन के ऊपर आपके अगेंस्ट में केस दर्ज किया जाएगा। आप वहाँ पे जाके अपनी जस्टिफिकेशन दे सकते हो, अपने कारण बता सकते हो। अगर आपके पास में कोई जस्टिफाइड कारण है, कभी कोई बीमार हो गया या कोई घर में कुछ किसी की कोई एक्सपायर हो गया तो उसकी वजह से बिजनेस आपका सफ़र हुआ है, तो आप ये जस्टिफाइड कारण रीजंस वहाँ पे दे सकते हो। वहाँ पे आपको टाइम मिलता है। ये ये मुद्दे जो मैं बता रहा हूँ ब्रदर, ये आपको अपने दिमाग में अपनी डायरी के पन्नों के ऊपर ये नोट करके रखने हैं। मैं इस बार अपने नंबर्स भी छोड़ूंगा यहाँ पे वीडियो के ऊपर, ताकि आपको कोई भी किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन चाहिए, कोई भी अपडेट्स चाहिए, आप मेरे से टेलीफोनिकली डिस्कस कर सकते हो। आप व्हाट्सअप के ऊपर अपना पहले मैटर छोड़िए, उसके बाद में मैं खुद कॉल करूंगा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई सिंगल चार्ज के बगैर आपको पूरी गाइडेंस दूंगा मैं आपको, ठीक है। अब दूसरी बात यह होती है कि सपोज करो आपकी सिक्योर्ड लोन आपने लिया हुआ है, आपने कोई प्रॉपर्टी रख के लैप लिया हुआ है, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी लिया हुआ है, या आपने कोई होम लोन लिया हुआ है। अगर उसके अंदर आपकी तीन इंस्टॉलमेंट्स टूटती हैं और केस NPA हो जाता है आपका, पहले तो आपको मैंने ये चीज़ बता दी कि NPA कैसे होता है। legal notice आपको NPA होने के बाद ही बैंक का राइट बनता है, आपको सर्व करेगा। तो legal notice के बाद में भी आप जाके वहाँ पे पेश होके कुछ जस्टिफिकेशन है तो आप दे सकते हो। उसके बाद में आपको जो पहला नोटिस आएगा ब्रदर, वो थर्टीन सेक्शन तेरह दो के अंदर आएगा, थर्टीन सब सेक्शन टू इसके अंदर आपको रिसीव होगा। उसके बाद में आपको नेक्स्ट नोटिस आता है, ये सिक्योर्ड लोन में है, जो sarfaesi act में scrutinisation and reconstruction of financial, मतलब ये एक्ट के अंदर आपको सेक्शन तेरह दो के अंदर नोटिस आएगा, फिर तेरह चार के अंदर नोटिस आएगा आपको। उसके बाद में सेक्शन फोर्टीन के अंदर डीएम ऑर्डर आपके आएंगे कि भैया अब बैंक को ये इंटीमेशन इंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्शन दी जाती है कि आप इसकी प्रॉपर्टीज़ को अटैच कर सकते हैं।
आपके पास में बहुत सारा वक्त निकलता है ब्रदर, बहुत वक्त मिलता है आपको अपनी इंस्टॉलमेंट्स, अपनी आउटस्टैंडिंग अमाउंट का अरेंज करने के लिए। आप कोशिश कीजिए आप अपने अमाउंट को अरेंज करके बैंक को दीजिए। मैं आपको एक चीज़ और बड़ा, बहुत बड़ा मुद्दा है जो कि आपका इतना पैसा बर्बाद होता है उसमें कि आप सोच नहीं सकते, ना आप कैलकुलेट कर सकते हो। बैंक कभी भी आपको बेवकूफ़ बनाता है। बैंक क्या करेगा, आपकी तीन इंस्टॉलमेंट टूटी, चौथी मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि चौथी आपने दे दी, बैंक उसको sarfaesi act में डाल के आपके अगेंस्ट में लीगल कार्रवाई चालू कर देगा, लेकिन आपके आपसे इंस्टॉलमेंट भी बैंक लेता रहता है। आप समझे मेरी बात को? आपका केस अगर NPA हो चुका है तो उसके बाद में आप कुछ भी पैसा बैंक को मत दीजिए, वो सारा पैसा आपका वेस्ट होगा। जब आप फाइनल settlement के लिए जाओगे उसके बाद में तो आपका जो पैसा आपने इन द मीन वाइल दिया हुआ है, जब आपका NPA हुआ था कभी आपने 10 लाख दे दिया, 2 लाख दे दिया, 5 लाख दे दिया, पचास हज़ार दे दिया, वो सब पेनल्टीज में चला जाएगा। बैंक आपको पहले नहीं कहेगा, वो कहेगा चलो मैं ठीक है आपको 15 दिन का वक्त देता हूं, आप अभी कुछ रकम तो जमा करवाइए, क्योंकि बैंक के ऊपर डंडा होता है, प्रेशर होता है ऊपर से। जब क्वार्टर एंड होते हैं, आपका अप्रैल में क्वार्टर स्टार्ट हुआ, अप्रैल मई जून, जून में बैंक आपको प्रेशराइज करेगा क्योंकि क्वार्टर एंड होने वाला है। उसके बाद में जो मेन आपको प्रेशर आना शुरू होता है वो होता है दिसंबर के महीने में। उसके बाद में मार्च में तो बैंक बिल्कुल ही उल्टा लटकाने के चक्कर में रहता है। आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं, ये नहीं कि मैंने कहा आपको नहीं घबराना है, आपको लीगैलिटीज कहती हैं, आपको कानून कहता है कि यू शुड नॉट वरी. इस दुनिया में कोई भी ऐसी चीज नहीं है, कोई भी ऐसा मुद्दा नहीं है जिसका सोल्यूशन नहीं है। अगर आप बशर्ते आप सोल्यूशन खुद ढूंढना चाहते हो कॉम्प्रोमाइजिंग लेवल के ऊपर। मैंने आपको यह कहा part payment all in vain है, यानी कि वो बिल्कुल कुएं में गई हुई है। ये आपको तब बैंक कहेगा कोई बात नहीं मैं कर लूंगा सेटल, लेकिन आप खुद जानते हो कि अगर आपने आज पार्ट पेमेंट किया है, बड़ी मुश्किल से अरेंज की होगी, आप उसके बाद में भी ई एम आई को रेगुलर नहीं रख पाओगे। तो आपके लिए बेहतर यह है कि या तो आप बैंक का पैसा पूरा का पूरा क्लियर कर दो, और नहीं तो आप ये सोच के चलो कि आज की डेट तक मेरी जितनी ई एम आईज, जितनी पेनल्टीज हैं, प्लस जितना इंटरेस्ट है, ईएमआई, उसकी जो आपने ब्रेक किया उसके ऊपर जो इंटरेस्ट लगा, उसके ऊपर जो पेनल्टीज लगी, जब भी आप पैसा दो वो उस डेट तक पूरा का पूरा क्लियर करके जीरो कर दो, ताकि आने, आगे आने वाली इंस्टॉलमेंट उतनी ही रहे जितनी आपकी स्टार्टिंग में थी। अगर आपने कुछ पेमेंट दे दी, कुछ इंटरेस्ट रह गया, तो आप ये समझ लेना उस इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट, फिर पेनल्टी, फिर इंटरेस्ट, फिर पेनल्टी, वो लगती जाएगी। वहां पे आप कभी कैलकुलेट कर नहीं पाओगे कि वो किस हिसाब से लगी है। आप बेहतर ये है कि आप जिस दिन बैंक को पेमेंट करना चाहते हैं आप उस दिन की इंस्टॉलमेंट्स, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं ताकि आपको समझ आ जाए अच्छे तरीके से, यही एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहां पे लोग गलती करते हैं। आप उस दिन की, आपने आपकी फॉर एग्जांपल करके मैं आपको समझा देता हूं ब्रदर। सपोज करो आपने अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, आपने ये तीन इंस्टॉलमेंट नहीं दी, ठीक है। आप क्या कीजिए, दिसंबर में यानी कि फर्स्ट जनवरी से पहले आप दिसंबर तक की ईएमआईज और जो पहले दो ईएमआईज टूटी थी वो भी, और तीसरी ईएमआई दिसंबर की हो गई, ये तीन ईएमआईज आपने दी, प्लस जो पहले दो महीने की ईएमआई थी उसके ऊपर इंटरेस्ट भी लगा होगा, जितने टाइम आपको बैंक का, बैंक को आपका पैसा नहीं मिला उसका इंटरेस्ट लगा होगा, वो इंटरेस्ट भी उसको पे कीजिए। उसके ऊपर कोई भी पेनल्टी है, ये bank to bank, NBFC to NBFC, private sector bank to private sector bank, ये वेरी करता है, यानी कि ये चेंज होता है। तो अगर आपको कोई भी उसके ऊपर पेनल्टी लगती है तो वो भी आप पे कीजिए। आपको कोई भी चीज आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं करनी है, सिर्फ आपको आगे से जो जनवरी से आपकी ईएमआई है वही आपको रीकंटिन्यू करनी है एज इट इज. आप इसमें से आपकी सपोज करो एक लाख बीस हजार रुपये इंस्टॉलमेंट बनती है, चालीस हजार एक महीने की इंस्टॉलमेंट थी, आपकी तीन महीने की एक लाख बीस हजार बनी, उसके ऊपर इंटरेस्ट प्लस पेनल्टीज बनके बीस हजार और लग गया आपको, आपकी एक लाख चालीस हजार रुपया होगी। आप कहते हो मैं सवा लाख दे देता हूँ यार, पंद्रह हजार रुपया रहने देता हूँ, बाद में एडजस्ट करवा दूंगा। वो पंद्रह हजार के ऊपर पेनल्टीज और इंटरेस्ट लगता लगता फिर आपका पच्चीस चालीस पचास ऐसे करके बढ़ता जाएगा। ये आप गलती मत कीजिए। अब ये बात हो गई। उसके बाद में बैंक का आपको तेरह चार का नोटिस सर्व हो गया, उसके बाद में डीएम ऑर्डर सर्व हो गए। उसके बाद में ब्रदर आपको बैंक अप्रोच करेगा, आपकी प्रॉपर्टी का सिंबॉलिक पोजेशन लेगा। फिर उसके ऊपर मैं ये आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि सिंबॉलिक पोजेशन क्या होता है, physical possession कैसे लिया जाता है बैंक का, इसके बाद में आप क्या-क्या आपके राइट्स हैं, क्या आपकी फाइट्स हैं। अभी फिलहाल आज के जो NPA का मुद्दा है, NPA का प्रोसेस है, उसको कवर करते हैं। ये मैं आप बीच में आपको इसलिए बता रहा हूं कि आप आने वाले वीडियोस को बाकायदा नोटिफिकेशन को ऑन करके रखें, मैं आपको पूरी चीज़ को क्लियर करूंगा।
ठीक है। अब आपका केस में बैंक क्या, आप बैंक के पास में जाते हो, आपको, आपको नोटिस सर्व हुए, तेरह दो का आया, तेरह चार का आया, फिर डीएम ऑर्डर आया, आप वहाँ पे जाके पेश होइए, आप वहाँ पे जाके अपनी जस्टिफाइड, कोई जस्टिफाइड रीजंस हैं आपके पास में, आप उनको बताइए कि मुझे ऐसे ऐसे करके ये दिक्कत हुई थी, इस वजह से मैं जो अपनी इंस्टॉलमेंट पे नहीं कर पाया। ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूं कि आप पोजेशन को, सिंबॉलिक पोजेशन को भी फिलहाल अवॉइड कीजिए कि आपका ना हो सिंबॉलिक पोजेशन। NPA के बाद में आपको, आप NPA तक फिलहाल सोच के चलिए इस वीडियो में कि आपका अकाउंट NPA हुआ है, आपको NPA से बचना है अगर, तो आपको क्या स्टेप उठाने हैं। आपको इंस्टॉलमेंट्स को प्रॉपर अपडेट कर देना है, आपको पार्ट पेमेंट नहीं करनी है। आपको कोई भी बैंक का रिकवरी एजेंट अगर आपके पास में घर में आता है, आपके साथ में कोई भी आपकी, आपके साथ में अनएक्सपेक्टेड या कोई भी जो आपका जहाँ पे डिस्कम्फर्ट हो, आपके साथ में ऐसी कोई बात करता है, आपको थ्रेटनिंग देता है, आप उसके अगेंस्ट में बिल्कुल एफआईआर करवा सकते हैं। इस चीज़ का बैंक ने आपका, आपसे पैसा लेना है, आपने बैंक का पैसा देना है, इसका उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। कोई भी इंडिविजुअल आपके घर के अंदर घुस के आपको थ्रेटनिंग नहीं कर सकता है, बेशक उसने कितना भी पैसा लेना हो आपसे। आज की डेट में गला पकड़ के पैसा निकालने वाला जमाना चला गया है। आपको अपने कानूनी हक आपको आपके पता होने चाहिए। आप उसके अगेंस्ट में कंप्लेंट कर सकते हैं। अगर आप खुद चाहते हैं कि कोई आपको अप्रोच करे, आपके पास में बैठे, तो बात अलग है, अगर कंफर्ट वे में है। आप दूसरा मोटा पॉइंट, आप बैंक के साथ में कोई भी कम्युनिकेशन करना है आपने, आप वर्बल कम्युनिकेशन को जो आप कर रहे हो कर रहे हो, लेकिन आप जो रिटन कम्युनिकेशन है वो मैंडेटरी है। उसके अलावा वर्बल कम्युनिकेशन की ज़ीरो वैल्यू है। लोग कहते हैं मैंने ब्रांच मैनेजर से बात की थी, उसने कहा कि यार कोई बात नहीं, मैं पंद्रह दिन तेरे को दे देता हूँ, अब पंद्रह दिन बाद मेरा बंदा आ जाएगा। उस चीज़ की कोई वैल्यू नहीं है ऑन डॉक्यूमेंट्स, आप ये समझ लीजिए, ऑन डॉक्यूमेंट्स कोई वैल्यू नहीं है उसकी। आप जब तक रिटर्न कम्युनिकेशन, आप बाय ईमेल कम्युनिकेशन कीजिए, आप उनको कोई रजिस्टर्ड लेटर भेजिए, आप उससे कम्युनिकेशन कीजिए, सिर्फ वही प्रूफ माना जाएगा कल को जब आप जस्टिफिकेशन देने के लिए जब आप कोर्ट में हाजिर होते हो। आप अपनी तरफ से सोचते हो यार मैंने बैंक मैनेजर से बात की, मैंने उसकी आवाज़ रिकॉर्ड कर ली है, यार मैं मोबाइल में बैंकर ने क्या बोला था कि तेरे को वक्त देता हूँ, ये रिकॉर्ड है, उसकी जीरो वैल्यू है। मैं आपको बता दूँ कोई वैल्यू नहीं है उसकी।
इसलिए बेहतर यह है कि आप रिटर्न में कम्युनिकेशन कीजिए। आपकी जब इंस्टॉलमेंट टूटती है, आप उस टाइम बैंकर को उससे पहले अपने बैंक के ईमेल आईडी के ऊपर आप मेल कीजिए कि मेरी इस वजह से रीज़न बताते हुए कि मैं इस टाइम में दो इंस्टॉलमेंट पे नहीं कर पाऊंगा, मैं तब पे कर दूंगा या जब पे कर दूंगा। आप उसके ऊपर आप ईमेल भेजिए, आप उनके साथ में कम्युनिकेट कीजिए, वो आपका प्रूफ माना जाएगा कि आप एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन हो। NPA तीन महीने से पहले बैंक नहीं कर सकता। और मैं दूसरी एक और पॉइंट आपको बता देता हूं, एक एक बूस्ट है, ये भी बूस्ट डोज समझ लीजिए जो आपके माइंड को थोड़ा सा बूस्ट करेगी कि ब्रदर ऐसा है, कोई भी बैंक आज की डेट में NPA अकाउंट्स को कम से कम करना चाहता है। जल्दी कहीं बैंक आपके अकाउंट को NPA नहीं करेगा, क्योंकि इससे बैंक की गुडविल के ऊपर असर पड़ता है। जब एक साल के बाद में बैलेंस शीट्स बनती हैं तो बैंक, हर एक बैंक्स के कंपैरिजन होते हैं दूसरे बैंकर्स के साथ में कि भैया इसके, इस बैंक के कितने NPA हुए हैं अकाउंट। तो इसलिए जल्दी कहीं बैंक ये ब्लैक स्पॉट अपने ऊपर नहीं लगाता है। आपका अकाउंट बगैर मतलब के बस एक नॉर्म है, तीन महीने बाद इमीडिएट उसको आपने NPA कर दिया, ऐसा नहीं करता है। जब तक बैंकर को ये लगता है कि आपसे पैसे की रिकवरी हो सकती है, आप पैसा देने की इंटेंशन रखते हैं, तब तक बैंक आपके साथ में कंफर्ट जोन में कम्युनिकेशन करता है, आपको वक्त देता है। आपको मैंने एक मोटी बात बता दी है, आप पार्ट पेमेंट नहीं करेंगे, नहीं तो जो पैसा आपने इधर उधर से कहीं से भी अरेंज करके दिया है वो सारा का सारा पैसा पेनल्टीज में ही बैंक काउंट करेगा। आपका प्रिंसिपल और ईएमआईज में आपको कोई वेवर, कोई आपको हेल्प, आपको कुछ भी आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो ब्रदर ये आज का टॉपिक था मेरा कि NPA के प्रोसेस, NPA किस किस सेक्शन के अंदर आपको नोटिस सर्व होते हैं, एडवोकेट का नोटिस, legal notice का डिफरेंस क्या है, आपको क्या करना चाहिए, आपको कितना पैसा जमा करवाना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर की हैं। कुछ पॉइंट्स अगर मेरे रह गए हों तो आप मेरे को कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में उन पॉइंट्स को कवर भी करूंगा। और इसका जो नेक्स्ट स्टेप है कि आपकी NPA होने के बाद में बैंक क्या, कैसे क्या प्रोसेस लेता है आपकी प्रॉपर्टीज़ को अटैच करने के लिए, वो बताऊंगा मैं आपको। उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि जो लोग, उससे अगली वीडियो में ये चीज़ बताई जाएगी, इसके तीन पार्ट बनाऊंगा कि जो लोग बैंक की ऑक्शन प्रॉपर्टीज़ को खरीदना खरीदना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, उनको किन किन मुद्दों के ऊपर अपना ध्यान देना चाहिए ताकि उनका पैसा फंस ना जाए।
वो एक बहुत लोग आज की डेट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। बैंक की ऑक्शन प्रॉपर्टी सौ रुपये की है तो साठ रुपये की मिल रही है, लोग इमीडिएट लेने के लिए आते हैं। उसमें आपको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए वो भी मेरी इसके बाद की एक वीडियो आएगी, फिर उसके बाद तीसरी वीडियो आएगी, उसमें क्लियर करूंगा। ये पहला पार्ट है, फिर नेक्स्ट पार्ट आएगा, फिर अगला पार्ट आएगा, दूसरा और तीसरा। ठीक है ब्रदर, अब आज के लिए इतना ही और अब मुझे इजाज़त दीजिए। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।